Welcome to RJ Classes और आज हम लोग सीखेंगे कि Spherical Mirror Exactly Concave Mirror से हम लोग रे डियागराम कैसे बनाना है तो कुछ रे डियागराम बनाने के पहले इस वीडियो में हम लोग कोसिस करेंगे रे डियागराम स्टार्ट करें रे डियागराम बनाने के पहले हम लोग कुछ चीज़ें समझना जरूरी है कुछ चीज़ें मतलब क्या कुछ रे अगर हम Mirror पे Strike करवाते हैं तो उस रे का Movement क्या होगी Movement क्या होगी मतलब क्या After reflection ये रे कहां से Pass करने वाला है तो एक चलो जरसा सबसे पहले हम लोग कौन के Mirror बनाते हैं एक हमने कौन के Mirror तयार कर लिया कौन के Mirror ठीक है अब ये कौन के Mirror के लिए सबसे पहले आप जो भी रे पास कराएंगे उस रे का Nature क्या होगा क्योंकि रे डियागराम अगर आपको बनाना है तो आपको पता होनी चाहिए कि आपको कौन सा रे किस तरह का मुमिंट देगा और ये कहां से पास करेगा after reflection from the mirror तो ये हमने चलो जरसा बना लेते हैं ये पोल focus second focus या इसको आप center of curvature भी बोलते हो आप इसको second focus बोल लो या center of curvature बोलत तो बहुत सारे बुक में आपको second focus मिलेगा बहुत सारे बुक में आपको ये center of curvature मिलेगा maximum बुक में आपको ये center of curvature ही लिखा होगा चले जरसा अब सबसे पहले समझते हैं कि आप जब ray diagram बनाओगे तो आपका ray का nature क्या होनी चाहिए कौन सा ray कहा से pass करे और ये फिर ये movement क्या होगा सब पूछ करो अगर मेरे पास ray of light parallel to principal axis है क्योंकि last आपको definition भी दिये थे तो कुछ कुछ ये बहुत easily सहुन में आ जाएगी अगर कोई भी ray of light मेरा parallel to principal axis है अच्छी तरह समझेगा so parallel to principal axis अगर मेरा ray of light mirror पे strike करवाते हैं और यह strike होता है so after reflection they will pass through दिक्या जागा focus इस तरह के ray कहा से pass होंगे focus से pass होंगे ये properly समझ लेज़ाब अच्छी तरह समझ लेज़े तो सामझ में आ गया होगा कि अगर parallel है principal axis के फिर से repeat करते हैं अगर principal axis के parallel अगर हमको ray of light मिलता है या अगर हम लेते हैं so under that situation that ray of light will pass through the focus ये तो पहला condition आ गया second condition की बात करते हैं इसी हम तिनों condition समझ नहीं कुछिस करेंगे second second आपके पास condition है क्या आप second focus से pass करा हो कहा से second focus या center of curvature अब जो भी बोलना चाहिए आप बोल सकते हैं कोई attention नहीं है अगर कोई भी ray of light second focus या center of curvature से pass करता है ये जिस path को follow करते हुए mirror पे strike करेगा it will retrace this path मतलब क्या हो जाएगा reflection के बाद ये कहीं और divert नहीं होगा या किसी दूसरे route पे आपको नहीं मिलेगा जिस रास्ते ये गया था exactly उसी रास्ते ये वापस आ जाएगा अच्छी तरह समझेगा मतलब आपको जो incident ray मिलेंगी वही आपके पास reflected ray भी होगा तो ये आपके पास एक condition आ गया और इस condition को properly अच्छी तरह से दिमाग बैठा लो क्योंकि ये एक लौता condition होता है कि जब आपके पास ray of light mirror पे strike तो करेगा और ये retrace करेगा अपने path को तो कभी कभी question आता है कि under what situation a ray of light striking on the spherical mirror retraces its path तो आपका जबाब भी होना होगा when ray of light passes through the second focus और center of curvature it retraces its path चले चला सा ये तो समझ में आगे आमको तीसरा जो condition आपके पास है और ये condition भी जरूरी है हलाकि जो condition पहला पढ़े हो उसी का ये थोड़ा सा क्या होता है ultra form है आप तीसरे condition में सपुछ करो अगर आपका ray of light focus से पास हो प्रोपले समझेगा अगर आपका ray of light focus से पास हो तो under that situation ये ray होगा reflect होने के बाद फिर कैसा हो जाएगा अगर अपना एक ray of light if passes through the focus after reflection it will become parallel to the principal axis ultra पहला condition क्या था अगर parallel to principal axis अगर एक ray of light spherical mirror पे strike करता है so in that situation it will pass through focus और इस बार जो हम बात कर रहें क्या if a ray of light passes through the focus so after reflection it will become parallel to the principal axis तो ये कम से कम ये तीन condition आपको याद रखनी होगी if you want to do the ray diagram ray diagram काफी जी है आप आसानी से कर सकते हो बस condition ये है कि आपके पास ये situation पती हो पता होना चाहिए अच्छे अब ray diagram बनाने के लिए कुछ rules है उस rules को आप डिसकस करेंगे सबसे पहला rule और अच्छी तरह rule समझेगा rule बहुत simple सा है है क्या आप सबसे पहले spherical mirror लिए spherical mirror लेने के बाद अच्छे आप सबुचकर pencil and scale का proper यूज़ करना क्योंकि अगर आप pencil and scale properly अगर आप measure ले रखे हो तो आपका diagram perfect बनेगा अभी तो आपको समझाने के लिए हम लोग रफ diagram कर रहे है बट अगर आप pencil and scale और अगर measurement प्रॉपर ले रखे हो you will exactly get दिक्या जागा exact value और जहां बनना था वहीं बनेगा spherical mirror सबसे पहला आप spherical mirror बनाया इस principal axis pole एक particular distance पर आपने focus लिया और उतना ही distance पर जितना distance अपने पास हो उतना ही distance पर second focus जिसको आप क्या बोलते हो center of miss center of curvature ठीक है अच्छा आप ray diagram मनाने के लिए चलो यह तो मेरा spherical mirror का part हो गया यहां तो आप rules की कोई बात नहीं हो लिए अब हम बात करते हैं कि rules की पहला rules object को हमेशा ही in front of क्या हो जाएगा आपके पास spherical mirror लेना होगा object should be kept in front of the mirror on the principal axis और कैसे लेना आपको perpendicular at an angle of 90 degree to the principal axis यह याद रखेगा पहला condition याद रहा object in front of mirror in front of mirror पहला condition in front of mirror दूसरा condition आप क्या बोले object should be kept on the principal axis principal axis पे ही आपको object लेनी होगी और दूसरा कोई भी जगा आपके पास नहीं है अब आप पूछोगा सर principal axis पे कहा यह position आपको पहले से बताया होगा कि आप इस position पे object को रखो या इस position पे आपको बता जाएगा आप focus को object को रखो या आप first and second focus के बीच में रखो या second focus पे रखो या beyond second focus तो ओ position आपको बताया रहेगा और उसी position पे तो आपका second point क्या बोले object should be on the principal axis आप क्या बोले principal axis पे ही आपको object को रखनी होगी third one the object should be perpendicular to the principal axis आपका मन करेगा तो आप ऐसे नहीं ले सकते object को आपका मन करेगा तो आप अच्छे ऐसे आपका मन करेगा आप ऐसे नहीं ले सकते object को that means it should be perpendicular at an angle of 90 degree to the principal axis that is mandatory चले ज़रा साथ इसके बाद ये तो चले object को रखना कहां है कहां पे रखना है इसके बाद जो सबसे mandate to do third one it should be क्या जागा perpendicular perpendicular to the principal axis to the principal axis principal axis बहुत बार आपका complain रहता है कि सर थोरा सा आप बरा लिखिए या थोरा सा clear लिखिए तो संगसंग तो हम बोल भी रहे हैं तो आप तो सुन रहे हो तो उस हिसाब साब dictate कर लेना अच्छे fourth point और ये जो सबसे ज़रूरी point फोर्थ point पा दिवांग बैठा लो at list जो सबसे ज़रूरी आप बत बता रहे हैं आपने क्या किया प्रिंसिपल axis पर object को तो ले लिया ठेक है और आप बात करते हो क्या ray diagram बनाने की तो ray diagram के लिए तो ray चाहिए अब ये question आया कि अगर हमको ray diagram बनाना है कितने ray दो, चार, दस, पंदर, कितने at list two rays are required from the same position to draw a ray diagram object की एक ही position से कम से कम दो ray आपको लेनी होंगी अगर आपको ray diagram बनाना है at list two rays आप कितने at list two rays two rays है ना should be taken from a position कहां से एक ही position से दो ray जैसे मैं समझाओ अगर अगर इस position से अगर हमको diagram बनाना हो तो first ray अच्छे, दो ray कहां कहां से first ray आपको लेना है parallel to principal axis पहला ray कहां लेना है parallel to principal axis अब बोलोगे ये क्या mandatory है यस हर एक बार जब भी आपको ray diagram बनाना होगा ray day को ray diagram बनाना काफी easy है easy नहीं, easiest thing है और यहां से कुछ नो कुछ question आता है है ना, अब उसका बाद फिर object के nature और उसके size, सब कुछ बात करेंगे तो सबसे पहला, आप जो पहला ray जो लोगे that should be parallel to the principal axis और जट से फिर आप एक जबाब और दोगे कि sir अगर ये parallel to principal axis लेंगे so it will pass through the focus it will pass through the focus बिल्कुल सही होगा and the second ray of light either should be taken from the center of curvature or focus या तो आप center of curvature से पास कराईए या focus से पास कराईए whichever the convenient position to you और ये कौन सा आपके पास जो भी convenient position बनता है उस position से आप क्या गर होगे पास करा होगे तो most of time हम लोग कोसिस करेंगे कि focus से पास कराए क्योंकि focus से पास कराने के बाद आपको पता है कि ये ray of light this ray of light will become parallel to the principal axis देखो जरा सब तो यहां क्या करेंगे focus से पास कराएंगे और ये मेरा क्या हो गया निकल आया अच्छ अब जहां पे दोनों ray of light एक दूसरे को क्या करेंगे exactly meet करेंगे meet करेंगे मतलब क्या एक दूसरे को क्रोस करेंगे तो exactly जिस position पे ये दोनों ray of light एक दूसरे को क्रोस करेंगे that will be the क्या हो जागा position of the formation of the image और ये मेरा क्या हो जाएगा यहां पे हम लोग उल्टा क्या करेंगे ये image बना देंगे अच्छ उल्टा क्यों अगर mirror के सामने अगर ये दोनों ray of light एक दूसरे को क्रोस करेंगे that means क्या हो जाएगा real image is being formed and in that case your image should be क्या हो जाएगा inverted understood तो ये आपके पास कहानी था ray diagram मनाने के लिए rules आपके पास जो fourth point है fourth rule को थोड़ा सा और हम लोग समझने की कोसिस करेंगे और इसको थोड़ा सा और elaborate करते हैं तो पहला हम erase कर देते हैं and fourth point को अब हम लोग क्या करेंगे ray diagram मनाना start करेंगे ray diagram भी बनाते रहेंगे nature भी समझते रहेंगे size भी समझते रहेंगे position भी समझते रहेंगे और अपना क्या कहोगा कि ये सीखते भी रहेंगे चले ज़रा सर तो अब ray diagram बनाने के लिए rules तो समझ में आ गया होगा आपको rules के बाद अब जो आता है पहला position अगर आपका object कहां पे हो infinity पे हो अब बोलोगे सर object is at infinity देखो अब ray diagram बनाना है ray diagram बनाने के लिए आप बोलोगे सर आप थोड़ा सा confused रहे होगे कि ray diagram बनाने के लिए हम object को रखेंगे कहां पे principal axis पे तो रखना है समझ में आ गया perpendicular रखना है ये भी समझ में आ गया लेकिन exactly हमको रखना है कहां पे ये position आपको question में mention रहेगा कि किस जगह पे रखना है तो चलिए ज़रा सा ये आ गया मेरे पास spherical mirror ये हमने spherical mirror बना लिया ये हमने ले लिया pole ये हमने ले लिया focus और ये हमने ले लिया second focus और हम जो बात करें कितना at infinity at infinity अब ये infinity पे जब आप object को रखोगे तो फिर आपके पास right diagram कैसे बनाओगे तो पहला जो question आगा सर ये तो है infinity पे मतलब exactly हमको position पता नहीं है हमको तो पता ही नहीं कि object है कहाँ पे exactly ज़र हमको object पता नहीं है तो हम दो ray कैसे ले सकते हैं so under that situation एक ray तो आपको हमेसा ही पता है कि it will be parallel to the principal axis तो हम क्या करेंगे जब कभी भी अपने को infinity पे object दिया हो या object का exact position पता नहीं हो तो हम क्या करेंगे upper and lower क्या जाएगा position of the principal axis के upper and lower position दोनों जगह पे हम लोग ray of light पास कराएंगे कहाँ parallel to the principal axis और after reflection ये जहाँ पे जाकर meet करेगा that will be the point of formation of the image चलो जड़ासा पहला हमने पास कराया ray of light कहाँ parallel to principal axis यहाँ भी हमने ray of light पास कराया और ये ray of light कैसे है if the ray of light are parallel to the principal axis और आप जट से बोलोगे if the ray of light are parallel to the principal axis तो ये कहाँ से meet करेंगे आप लोगे सर्भी ये focus पे meet करेंगे अच्छे direction आप arrow के through direction जरूर mention करना कि कौन सा incident है कौन सा reflected है अगर आप arrow mark नहीं put करते हो तो believe करो आपका marks क्या हो जाएगा cut जाएगा तोकि ये mandatory है जरूरी है आपको बताना परेगा कि कौन सा आपका incident है कौन सा आपका reflected है आप बोलोगे जट से कि सर दोनों के दोनो ray of light कहां पे मिले focus पे ये जोगा अपने पास ये focus पे अपना image formed होगा चले जरूरा सा focus पे तो image formed हो गया अब जब image formed हुआ तो हमको कुछ चीजे बात करनी होगी सबसे पहला बात करनी होगी nature की आप बोलोगे सर नेचर nature मतलब क्या होता है miss real है या virtual है आप जट से जवाब दोगे फिर से क्योंकि आपको बिल्कुल जब आपके पास image के बारे में nature के बारे में image के बारे में समझाया गया था आपको बताया गया था whenever image is formed in front of a given object so that will be क्यों जाएगा real image तो nature में आपने बोला क्या real और real है तो आप जट से यहाँ एक और वर्ड लिखोगे inverted इंवर्टेड भी हो गया second आप बात करोगे size की size में देखो बहुत बड़ा कभी-कभी आप learn करना start कर दे तो learn करने वाले कोई बात है नहीं यहाँ पे size का मतलब अगर आप किसी भी object को दूर में रखे हो जैसे infinity पे था काफी दूर था और यह बना कहाँ पे mirror के सामने काफी सामने बन गया मतलब आप रखे थे दूर पे बना सामने जब भी को भी ऐसा हो कि आप काफी दूर में object को रखो और यह बन जाए काफी सामने इसका मतलब यह हुआ कि आपका जो image का size होगा वो size कैसा होगा diminished diminished मतलब छोटा diminished diminished मतलब छोटा होगा smaller होगा than the object given अच्छे अब आप करते कि position position मतलब किस जगह पर formed हो गया तो आप बोलतो हो at focus at focus तो यह आपके पास क्या हो गया तो image बनाएं कैसे हमने एक आज discuss करा है अभी और भी 5 position के लिए हैं तो next time लोग 6 position के लिए exactly 6 position मैं position समझा दू पहले आपका सबसे पहला होगा infinity पे दूसरा होगा beyond 2f तीसरा होगा आपके पास at 2f fourth होगा between f and 2f f and 2f fifth होगा at f और आपके पास last one between the क्या जाएगा pole and focus तो यह आपके पास different position है पहला infinity then beyond 2f at 2f between the f and 2f at f and between the pole and focus यह different position होगी जहां पे आपको क्या करना होगा image क्या करना होगा आपको बनाना होगा और next video में हम लोग इस बारे में क्या करेंगे discuss करेंगे